Hello Dosto, कैसे हो आप सभी लोग सारे भाई? मेरा नाम Naveen Dagar है। होप करता हूँ आप लोग भी बहुत ही अच्छे हो गए। आज देख लो भाई, हमारे पास ना टीवीएस की radeon बाइक है रेड कलर के अंदर। तो गाइज आजकल ना टीवीएस जो कंपनी है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़े अपडेट्स दे रही है अपने बाइक के अंदर। जैसे कलर मीटर वाले आपको कलर टीएफटी डिस्प्लेस देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद भाई इनकी tvsraider, TVS Radeon और टीवीएस एनटॉर्क तो भाई बहुत ही ज़्यादा चर्चे में है। तो आज इसी बाइक का एक ओनरशिप रिव्यू लेके आए हैं कि भाई आखिर ये बाइक आपके लिए है या नहीं है। तो वीडियो को ज़रूर से पूरा देखते रहिए, सारी अच्छी बुरी बातें आज इसी वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं। हमारे पास बाइक के ओनर भी मौजूद है और बाइक लगभग हमारी पाँच से छः महीने पुरानी है, तो सारी चीज़ें अच्छे से खोल के बताएंगे आप लोगों को। तो भाई चैनल को ज़रूर से subscribe कर लेना। चलिए भाई आज की वीडियो को शुरू करते हैं, दिखाते हैं आपको एक अच्छा सा ओनरशिप एक्सपीरियंस इसी tvs radeon का। तो ये हमारे ओनर हैं, ये भाई मेरे ही मामा जी हैं। तो मामा जी कैसे हो आप, हमें एक बार बता दो सभी को।
बढ़िया है भाई, आप सब बताओ, दर्शकों ठीक हो?
तो भाई मामा का ना थोड़ा सा एक्सेंट गांव वाला है, हम देहात आ रखे हैं, अपने गांव आ रखे हैं भाई। देख सकते हो आप कितना तगड़ा व्यू है भाई। थोड़े से यहाँ पे गेहूं लेट गए हैं भाई, लेकिन इस साइड के भी लेट गए हैं। और ये हमारी बच्ची पार्टी आ रखी है इधर, ये रही भाई। तो यार ये लोग बड़े उत्साहित हैं, तो आज इनके सामने एक वीडियो बनाने के लिए आए हैं। तो चलो भाई ज़्यादा बात नहीं करेंगे, सीधा मुद्दे की बात करेंगे। तो मामा जी हमें ना सबसे पहले ये बताओ, आपने बाइक ली कब थी?
इकतीस अक्टूबर को ली थी मैंने।
तो पाँच से छः महीने ऑलमोस्ट हो चुके हैं।
हाँ, पाँच महीने हो गए लगभग।
और कितनी चला दिया आपने ये?
साढ़े पाँच हज़ार लगभग रनिंग हो चुकी है इसकी।
तो सर्विस कितनी करवा चुके हो?
तीन तीसरी सर्विस करवाई थी दो तीन दिन पहले ही।
अच्छा, तो जब आपने ये बाइक ली थी तो उस टाइम बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको कितना देखने को मिला था और कोई डिस्काउंट वगैरह मिला था आपको?
मुझे नाइन्टी थ्री में, नाइन्टी थ्री थाउजेंड में पड़ी थी ये बाइक।
अच्छा, ऑन रोड।
हाँ, ऑन रोड बिल्कुल के लिए सारा कुछ मिला के।
अच्छा, तो आप तीन सर्विस करा चुके हो और तीन सर्विस फ्री आई होंगी।
और सर्विस तो इसकी शायद छः फ्री है एक साल तक।
अच्छा, छः फ्री सर्विस है।
हाँ, छः सर्विस फ्री सर्विस।
तो यार ये काफ़ी सही चीज़ है। देखो भाई tvs radeon में आपको छः सर्विस फ्री मिल रही है, फ्री एज इन उसमें आपको लेबर चार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो गाइज ये काफ़ी सही बात है। तो वो एक बार सर्विस टेन्योर बताइए, कब कब आपने वो सर्विस करवाई थी?
एक मैंने करवाई थी पाँच सौ किलोमीटर पे, एक करवाई थी तीन हज़ार पे, एक पाँच हज़ार पे।
तो इसकी सर्विस कॉस्ट में अभी जैसे लेबर नहीं दी होगी आपने?
हाँ, बस थ्री फिफ्टी नाइन ऑयल का चार्ज लिया था बस।
अच्छा
उसके अलावा एक बार उसमें पेट्रोल सेफ्टी होता है, छोटी सी होती है सीसी ऑयल डाला था बस, वो वो डलवाया था और कुछ नहीं डलवाया इसके अलावा।
अच्छा, तो थ्री फिफ्टी नाइन लिया ओनली फर्स्ट सर्विस का, मतलब तीनों सर्विस में सिर्फ ऑयल चेंज।
हाँ, ऑयल चेंज बस और कुछ
तो भाई तीन सौ उनसठ रुपये में इसकी सर्विस हो जाती है। तो भाई कितनी किफ़ायती है आप खुद अब जज कर सकते हो। तो सर्विस काफ़ी सही है भाई। सर्विस का एक्सपीरियंस कैसा था? एक्सपीरियंस अच्छा था?
हाँ, सर्विस का एक्सपीरियंस ठीक था, उनकी कॉल भी आती है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बाइक सही चल रही है। उसके बाद मतलब पूछते हैं कि आ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई हो दिक्कत होती है तो आप दोबारा जाके फ्री में वो करवा सकते हो प्रॉब्लम।
अच्छा, तो मतलब आपकी पूरी सुनते हैं वो लोग?
हाँ, पूरी सुनते हैं। एक बार मैंने कंप्लेंट भी करी थी थोड़ी सी, हाँ, तो उसको फिर मुझे बुलाया, फिर ठीक कर दिया था, कोई ऐसा नहीं है सर।
हाँ हाँ। तो ओवरऑल सर्विस एक्सपीरियंस आपको अच्छा लगा?
बढ़िया बढ़िया, टीवीएस का सर्विस बढ़िया सिस्टम है।
अच्छा, तो अब हमें ना एक चीज़ ये बताइए कि आप इससे पहले कौन सी बाइक चलाते थे या आपने कौन सी चला रखी है, और फिर आपका अचानक से मन कैसे हुआ कि मुझे भाई radeon ही लेनी है?
इससे पहले मैंने splendor plus Platina एक सौ दस एच गियर भी चला रखी है, और प्लेटिना सौ भी चलाई है और यामा की एफ़ जेड भी चला रखी है।
अच्छा, तो आपने मतलब ओवरऑल काफ़ी बाइकें चला रखी हैं।
हाँ जी।
तो फिर आपका एकदम से ये मन कैसे हुआ कि भाई मुझे टीवीएस की रेडियन लेनी है?
इसके एवरेज के बारे में सुना था, एवरेज अच्छी निकालती है, जैसा कि मैंने खुद भी देखा है कि एवरेज इसकी आ, मैंने जिसने पाँच हज़ार चलाई सेवेंटी थ्री से seventy five approx speed fifty to fifty five के बीच में चलाई है तो आराम से निकाल रही है। पचहत्तर मान के चलो कम से कम, आराम से सेवेंटी फाइव दे रही है एवरेज।
तो पिछहत्तर की एवरेज ये आराम से निकालती है।
बढ़िया, अगर आप फिफ्टी फाइव फोर्टी चलाओगे तो अस्सी दे सकते हैं आराम से, कोई इशू नहीं।
तो आप किसके लिए रिकमेंड करोगे ये बाइक की भाई अगर आपको ये सब काम है, ये सारे काम है, तो आपके लिए बाइक बेस्ट रहेगी बिल्कुल?
फर्स्ट नंबर इसका जो प्लस पॉइंट है एवरेज पचहत्तर बहुत है और आराम से कोई दिक्कत नहीं है, आप जा सकते हो इसकी तरफ।
तो पिछहत्तर आपका चलाने का तरीका रहता है पचास पचपन, कोई अगर चालीस पैंतालीस चलाने वाला बंदा है तो उसको कितना?
पचपन हाँ पचहत्तर दे देगी, कोई दिक्कत नहीं है। अस्सी आराम से अस्सी क्रॉस करेगी, आराम से आराम से अस्सी क्रॉस करेगी।
अच्छा, अस्सी के एवरेज दे देगी अगर कोई धीरे चलाए तो। तो अब ना हमें कुछ चीज़ें ऐसी बताओ कि इसी के अंदर है और किसी के अंदर आपको नहीं मिलेंगी।
देखो मैंने स्प्लेंडर चलाई, प्लेटिन दस सौ सी सी वाली चलाई, एक दस एच गियर चलाई और साइन भी चलाई, तो मुझे इतनी एवरेज तो किसी की नहीं मिली। प्लेटिन एच गियर चलाई थी, एवरेज के पर्पज से ली थी, लेकिन उसने छप्पन सत्तावन से पचास पचपन मुझे एवरेज फालतू नहीं दी। हाँ इंजन थोड़ा इससे ज़्यादा स्मूथ था उसका, लेकिन एवरेज उसकी पचपन छप्पन सत्तावन से बढ़िया चलाने के बाद कभी नहीं दी। इसने पचहत्तर दिया मुझे, तो बहुत फ़र्क है एवरेज का।
तो एवरेज में मतलब गॉड बाइक है ये बिल्कुल कह सकते हैं।
बढ़िया बढ़िया एकदम टिकाऊ भी है।
अच्छा अच्छा
प्लेटिना में मतलब इसकी थोड़ी बहुत दिक्कत बाजने बुझने की दिक्कत आती थी, आवाज़ करती थी, लेकिन इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है।
अच्छा, तो मतलब ये सॉलिड बिल्कुल टाइट फील होती है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कैसी स्प्लेंडर से भारी भी है, देखने में अच्छी भी लगती है, स्प्लेंडर से अच्छी है मतलब ये। और एक इसमें मुझे सबसे अच्छी जो मेरी मुझे अच्छा लगा सबसे, इसका जो कलरफुल मीटर है वो सबसे अच्छा लगा।
बिल्कुल भाई, मीटर तो ये वाला मतलब इसी के अंदर आता है।
हाँ
टीवीएस ने जो मीटर में काम किया ना वो काबिल तारीफ है, और किसी में ना आपको ऐसा वाला मीटर नहीं देखने को मिलेगा।
एक बार आपको दिखा देता हूँ, एक बार देख लो।
तो भाई एक बार ना देख लो, इसके अंदर भी ना आपको कलर टीएफटी वाला मीटर आता है, देखो। तो ये वही सेम मीटर है जो आपको रेडर में भी देखने को मिलता है। तो भाई यही सेम मीटर ना टीवीएस ने इसमें भी डाल दिया, तो जान डाल दिया भाई गाड़ी में ना कुल मिला के। मतलब आप देख सकते हो भाई थोड़ी सी भारी भी लगती है। और कोई अच्छी बात आपके दिमाग में जो हो जो
एक इसमें ये अच्छी बात है कि आप कहीं भी इमरजेंसी में जाते हो लॉन्ग टर्म में, या लाइट की कहीं समस्या होती है गाँव में, कहीं देहात में, जैसे कि आजकल कभी कभी हो जाती है, लाइट नहीं आ पाती, तो इसमें चार्जिंग हम फ़ोन को अपने चार्ज को कर सकते हैं। इसमें एक प्लग दिया हुआ है चार्ज का, हम फ़ोन चार्ज हो जाता है। एक फीचर भी ठीक है।
अच्छा, अलग से लगवाने की जरूरत नहीं है। तो भाई वो भी देख लो कि इसमें अलग से लगवाने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं फ़ोन
यहाँ पे ना आपको यूएसबी चार्जर भी मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख लो, यहाँ पे इसमें ये चार्जर भी मिलता है। देखो भाई यहाँ से आप अपने फ़ोन को यूएसबी चार्ज भी कर सकते हो। तो भाई ये सारे फीचर्स ना इसके अंदर स्टैंडर्ड हैं, ये कोई एक्सेसरी नहीं है। और यहाँ पे आप देखोगे ना तो गाइस यहाँ पे ड्यूरा लाइफ का ये आपको ये भी मिल जाएगी ब्रांडिंग। तो मतलब भाई कंपनी ने पूरी कोशिश करी है कि जो बंदा इसको लेना वो आराम से पचास साठ हज़ार किलोमीटर भी चलाए तो भी इसका इंजन कोई दिक्कत ही ना दे आपको। तो इंजन में थोड़ी सी बस रिफाइनमेंट की कमी है, बाकी एवरेज की तरफ से आप पूरे सहमत हैं।
एवरेज बढ़िया है, इसको कोई दिक्कत नहीं है।
उसके बाद और कोई चीज़ें जैसे आपको अच्छी लगती हो कि भाई ब्रेक कैसी है,
एक सबसे अच्छी है जैसे कि फैमिली को इस बैग वैग तो आराम से उसमें उसको कैरी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है कैसे भी।
तो ये सारी चीज़ें इसमें स्टैंडर्ड मिली थी।
हाँ और एक इसका जो आवाज़ है एक तरह से मतलब तो और बाइकों से सौ सी सी एक सवा सी सी तक वो अलग है।
अच्छा।
एक मतलब बुलेट का थोड़ा सा इसमें मिक्सर आवाज़ आती है, हम्प वाली आवाज़।
थंप वाली आवाज़ है।
साइलेंसर है जो इसका मतलब थोड़ा आप देख रहे हो कि और बाइकों से अलग है सबसे, थोड़ा हैवी भी है, थोड़ा मोटा भी है। और इसके जो मिरर है ये भी मतलब थोड़े से क्रोम लुक में दिए गए हैं, देखो जैसे कि हाँ मतलब बुलेट जैसे होते हैं उस टाइप के हैं कुछ, मतलब थोड़ा।
डिफरेंट अप्रोच है थोड़ी सी, बिल्कुल। उसके बाद रात में इसकी लाइट वगैरह की विजिबिलिटी कैसी रहती है?
रात की इसमें एक तो सबसे ऊपर एलईडी लाइट है जो मतलब हमेशा आपकी जलती रहती है, और एक है हाँ एक हेलोजन लाइट है वो हमारे स्टार्ट जलाएंगे तभी ऑन होगी, वो बंद कर सकते हैं, मतलब ऑप्शन है हमारे पास।
डीआरएल।
नहीं आजकल जो मोटरसाइकिल है तो उसमें लाइट ऑन रहती है, बहुत सी मोटरसाइकिल ऐसी है, लेकिन इसमें हम अपनी मर्जी से बंद भी कर सकते हैं, ऑन भी कर सकते हैं।
तो सस्पेंशन वगैरह में ऐसे हार्ड लगता हो या स्टिफ सॉफ्ट लगता हो?
नहीं सस्पेंशन इसका ठीक है, अभी तक कोई ऐसी इशू नहीं आया इसमें। सस्पेंशन ठीक है, डिस्क ब्रेक भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा काम करते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है इसमें।
अच्छा। तो अब आपने जैसे चौवन सौ किलोमीटर चला ली है, 5400 काफ़ी अच्छी एक नंबर हो जाती है, उसमें सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं कि मेरी बाइक में क्या अच्छा है क्या बेकार है।
हम्म, हाँ।
तो आप कुछ ऐसी चीज़ें बताओगे कि भाई ये इसमें थोड़ी सी और इम्प्रूव होनी चाहिए थी या और बेहतर करी जा सकती थी?
इसका मेन जो मुझे सबसे बड़ी कमी लगी है इसमें, इसकी जो इंजन का स्मूथनेस है वो वाली बात नहीं जो प्लेटिन एक्स गियर में थी, बट मुझे उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि मुझे एवरेज चाहिए, मुझे तो टिकाऊ है, क्योंकि मेरे फ्रेंड के पास है सत्तर हज़ार चल चुकी है, इंजन में कोई काम नहीं हुआ उसमें।
तो थोड़ा सा इसके अंदर मतलब इंजन रिफाइनमेंट होता तो आपको और अच्छा लगता।
हाँ वो थोड़ा लगता है कि पचास पे स्मूथ नहीं है जैसा होना चाहिए, प्लेटिन एच गियर का था, बट एवरेज कम थी, तो अब भी मैं इसको रिकमेंडेड करूंगा एवरेज के मतलब मतलब से भी, अगर किसी को चाहिए तो एवरेज बढ़िया है।
अच्छा, उसके बाद कोई और कमी आप गिनवाना चाहोगे?
और इसमें ऐसी कोई कमी नहीं है अभी तक। हाँ, और एक दो एक कमी मुझे लगती है इसमें, बट वो एक तरह से हमारे सुरक्षा के लिहाज से ठीक भी है, बट क्योंकि ये जो मतलब हम इसको स्टार्ट करते हैं, जब तक स्टैंड इसका मतलब नहीं ऊपर होगा तब तक स्टार्ट नहीं होगी। कई बार कैसा होता है सुबह सुबह हम जैसे कि स्टार्ट करके छोड़ देते हैं तो हमें इसमें बैठना ही पड़ेगा स्टैंड पे, हम साइड स्टैंड पे इसको स्टार्ट नहीं कर सकते, हमें इसको स्टैंड ऊपर करके बैठना ही पड़ेगा, या बीच वाले स्टैंड पर स्टार्ट कर सकते हैं।
अच्छा, न्यूट्रल पे भी ये साइड स्टैंड पे स्टार्ट नहीं होती है।
नहीं होगी न्यूट्रल पर स्टार्ट, स्टैंड जब तक ऊपर नहीं होगा स्टार्ट नहीं होती है।
अच्छा अच्छा, तो ओवरऑल आप अपने इस परचेज से कितना सेटिस्फाइड है? अगर मैं आपको पाँच में से रैंक करने के लिए दूं तो आप कितने सेटिस्फाइड है अपने परचेज से?
चार नंबर अगर मैं हंड्रेड एक सौ दस सी सी तक, I think सवा सी सी तक भी मैं अगर रिकमेंडेड करूंगा तो इसी बाइक को करूंगा एवरेज के लिहाज से। और वैसे भी मेरे हिसाब से ड्यूरा लाइफ होगी हंड्रेड परसेंट, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, क्योंकि अभी कैसी भी कोई आवाज़ या कुछ लगा कि कमज़ोर है, साइलेंसर देखो आपका, ये देखो सब मतलब हार्ड सा लगता है आपको, लगेगा हाँ मजबूत है, थोड़ा वेट भी काफ़ी है इसमें, स्प्लेंडर से काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं तो
तो दोस्तों इसमें ना एक चीज़ देख लो, जो ड्यूरा लाइफ वाली बात है ना भाई, टीवीएस ने ना इसमें ज़रूर से काम किया है। जैसे आप यहाँ पे आओगे तो भाई आपको ये भी ऐसे ही खाली सा नहीं दे दिया, यहाँ पे भी ये पैडिंग टाइप का आपको मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे ये देखोगे ना तो पूरा साइलेंसर इसके ऊपर कवर्ड है कि भाई कहीं से भी आपका पैर वैर छिलके इस पर जले ना। तो ओवरऑल ना छोटी छोटी चीज़ों पर बहुत ध्यान दिया गया है। जैसे यहाँ पे आपको थाई पैड भी दिया गया है, ये सारी चीज़ें हैं।
हाँ था
तो यहाँ पे थाई पैड भी मिल जाता है कंफर्ट के लिए। उसके बाद भाई सीट कंफर्ट भी काफ़ी सही है, इसका काफ़ी लंबी सीट मिल जाती है।
लंबी सीट है,
तो फैमिली मैन वाले जो लोग हैं, जो दो जने तीन जने, वैसे तो भाई तीन जने नहीं जाने चाहिए, ट्रिपलिंग बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं है, लेकिन भाई अगर किसी की मजबूरी होती है तो तीन जने बैठ के जाना चाहे तो वो भी आराम से जा सकते हैं।
सामान भी लाना हो दुकान के लिए भी।
उसके बाद भाई हैंडल वैंडल की ये पूरी जो क्वालिटी है ना, चीप नहीं लगती है कहीं से भी, काफ़ी अच्छी रबड़ यूज़ करी गई है, ओवरऑल काफ़ी सही लगती है।
आराम तीन चार।
तो भाई सारी चीज़ें ना काफ़ी सही दी गई हैं इसके अंदर। और जब से इसके अंदर ये डिजिटल वाला मीटर दे दिया ना आपको, कलर टीएफटी वाला, तो भाई वहाँ पर तो ना मतलब पूरे सेगमेंट को किल ही कर दिया है। तो भाई एक सौ दस सीसी में ना वन ऑफ द बेस्ट क्या बेस्ट बाइक मैं इसको सीधा सीधा कह सकता हूँ। तो दोस्तों ये था एक ओनरशिप एक्सपीरियंस इसी TVS Radeon का, और मैं होप करता हूँ कि सारी चीज़ें ना ओनर ने आपको बहुत ही अच्छे से बता दी हैं और आपको ज़रूर से एक माइंडसेट बन गया होगा कि आखिर ये बाइक आपके लिए है या नहीं है। तो भाई एक चीज़ मैं सीधी सीधी आप लोगों को बता देता हूँ कि बाइक की जो एवरेज है ना वो बहुत ही बिंदास एवरेज है। अगर आप एवरेज के लिए बाइक लेना चाह रहे हो वन टेन सीसी तक, या मतलब अगर आप चाह रहे हो कि भाई आप स्प्लेंडर लेने वाले हो या प्लेटिना लेने वाले हो, तो आप ज़रूर से ये वाला ऑप्शन कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि भाई इसका मीटर, उसके बाद जो टीवीएस ने छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान दिया है ना कि आपको सारी पैडिंग वगैरह दिया है यहाँ पे, उसके बाद ये एग्जॉस्ट भी आपको ऐसे कवर्ड वगैरह मिलता है, तो छोटी छोटी चीज़ों पर बहुत ध्यान दिया गया है। तो भाई क्वालिटी के लिए आप ज़रूर से यहाँ पे अश्योर्ड रह सकते हो। तो one of the best preference मैं इसको बोलूँगा, अगर आप ये बाइक कंसिडर करते हो ना तो आपके पैसे बिल्कुल भी दुखने नहीं वाले हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में सारे बेस्ट फीचर्स आपको कंपनी प्रोवाइड करवा रही है और सर्विस एक्सपीरियंस भी बहुत ही अच्छा है। तो गाइज यही थी कुछ आज की हमारी वीडियो। वीडियो को यहीं पे खत्म करेंगे, मिलते हैं एक ऐसी बहुत ही शानदार वीडियो के अंदर अगली वीडियो में। तब तक के लिए stay tuned, keep watching and I will see you guys in the next one.